Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है vedanta लिमिटेड पे। आज के इस वीडियो में हम vedanta लिमिटेड से रिलेटेड थ्री लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में जानेंगे। पहला अपडेट आया है vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट से रिलेटेड। सुप्रीम कोर्ट ने vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट के मैटर में हियरिंग की डेट फिक्स कर दी है। क्या डेट है ये जानेंगे हम इस वीडियो में। सेकंड अपडेट आया है vedanta के semiconductor बिजनेस से रिलेटेड और थर्ड अपडेट आया है vedanta के semiconductor और डिस्प्ले ग्लास बिजनेस के कमिंग फ्यू इयर्स के कैपेक्स प्लान से रिलेटेड। इन तीनों अपडेट्स के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे और इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि इस स्टॉक में हमें अब क्या टारगेट दिख सकते हैं, टेक्निकल चार्ट के हिसाब से ये स्टॉक क्या लेवल दिखा सकता है और एनालिस्ट के हिसाब से ये स्टॉक क्या लेवल दिखा सकता है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। इस शेयर की अगर बात करें तो शेयर में आज तेजी आई है, स्टॉक 1.41% बढ़ा है, 229.4 के लेवल पे आज स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं इन सभी अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले अगर बात करें vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट के मैटर में, सुप्रीम कोर्ट ने इस मैटर में हियरिंग फिक्स कर दी है। हियरिंग की डेट है नवंबर 29 और ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इस डेट पे फाइनल डिसीजन आएगा vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट के क्लोजर से रिलेटेड। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के हिसाब से vedanta ग्रुप की ये प्ली की vedanta लिमिटेड का स्टरलाइट कॉपर प्लांट ओपन होना चाहिए, इसकी हियरिंग सुप्रीम कोर्ट करेगा नवंबर 29 को। 9 अक्टूबर को ही इस मैटर में एक अपडेट आया था और इसके बारे में हमने आपको इन्फॉर्म भी किया था, एक वीडियो अपलोड भी किया था जिसमें कि हमने बताया था कि 9 अक्टूबर को चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने ये एश्योर किया है कंपनी के काउंसिल को कि इस मैटर की डेडिकेटेड हियरिंग होगी और 2 डेडिकेटेड डेट्स दी जाएंगी इस मैटर की हियरिंग के लिए। और अब फाइनली इस मैटर में डेट अनाउंस हो गई है, इस मैटर की हियरिंग होनी है नवंबर 29 को। सो इस डेट पे ये देखना बहुत जरूरी होगा कि क्या डिसीजन आता है सुप्रीम कोर्ट का स्टरलाइट कॉपर प्लांट के क्लोजर से रिलेटेड। इस मैटर में अप्रैल 10 को सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दिया था कि vedanta ग्रुप को अलाउ किया जाए कि वो स्टरलाइट कॉपर प्लांट की मेंटेनेंस एक्टिविटी परफॉर्म कर सकती है, लेकिन ये मेंटेनेंस एक्टिविटी कंपनी परफॉर्म कर सकती है under supervision of high level monitoring committee. Vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट के क्लोजर का मैटर क्या है, इसको अगर हम शॉर्ट में समझें तो vedanta के स्टरलाइट कॉपर प्लांट पे प्रोटेस्ट हुए थे क्योंकि थूथुकुडी तमिलनाडु जहां पर ये प्लांट लोकेटेड है वहां के लोकल लोगों को ये कंप्लेंट थी इस कंपनी के प्लांट से रिलेटेड कि ये प्लांट एनवायरमेंटल पॉल्यूशन कर रहा है वहां पर, और इसी वजह से वहां पर इस प्लांट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट हुए थे। मई 2018 को पुलिस ने फायरिंग भी की थी जिसमें अराउंड 13 लोगों की डेथ हो गई थी vedanta के इस प्लांट पे, और तभी के बाद से वहां की लोकल गवर्नमेंट यानी कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने मई 28, 2018 को ये डायरेक्ट किया था स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को कि वो इस प्लांट को सील कर दे और परमानेंटली क्लोज कर दे। और 2018 से ही ये प्लांट क्लोज्ड है, बट vedanta लिमिटेड ने प्लीज फाइल करी है इस प्लांट की ओपनिंग के लिए और इस मैटर की अब फाइनल हियरिंग होनी है। फाइनल हियरिंग की डेट है नवंबर 29। सेकेंड इंपॉर्टेंट अपडेट आया है vedanta के डिस्प्ले ग्लास मैन्युफैक्चरिंग और semiconductor बिजनेस से रिलेटेड।
और ये अपडेट आए हैं मिस्टर आकर्ष हेबर के सीएनबीसी टीवी 18 के एक्सक्लूसिव टॉक के बाद। मिस्टर आकर्ष हेबर vedanta के ग्लोबल मैनेजिंग डायरेक्टर हैं semiconductor और डिस्प्ले बिजनेस के लिए। मिस्टर आकर्ष हेबर ने vedanta के semiconductor और डिस्प्ले बिजनेस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए हैं। मिस्टर आकर्ष हेबर ने इस इंटरेक्शन में बताया है कि vedanta के semiconductor विजन में कोई भी चेंज नहीं है, कंपनी semiconductor बिजनेस अंडरटेक करेगी और उसके लिए रीजनेबल स्टेप कंपनी ले रही है। करंटली semiconductor बिजनेस को इंडिया में करने के लिए vedanta लिमिटेड पार्टनर सर्च कर रहा है। इस मैटर में मिस्टर आकर्ष हेबर ने बताया है कि कंपनी बहुत सारे प्लेयर्स के साथ कोलैबोरेशन के लिए कंसीडर कर रही है और company one of the world largest semiconductor company Micron के साथ भी फ्यूचर में कोलैबोरेशन कर सकती है। मिस्टर आकर्ष हेबर ने यह भी बताया है कि vedanta ग्रुप एक्सपेक्ट कर रहा है कि गवर्नमेंट का अप्रूवल उनको semiconductor और डिस्प्ले फैब्रिकेशन प्लांट के लिए जल्दी ही मिल जाएगा। और रिगार्डिंग पार्टनर से रिलेटेड यहाँ पर उन्होंने ये कहा है कि vedanta टॉक्स में है बहुत सारी की टेक्नोलॉजी कंपनीज के साथ और बहुत ही जल्दी टेक्नोलॉजी पार्टनर अनाउंस हो जाएगा vedanta के semiconductor बिजनेस के लिए। As we all know vedanta ने demerger की अनाउंसमेंट करी हुई है और vedanta का ये semiconductor और display glass business vedanta limited के अंडर ही आएगा इस demerger के हो जाने के बाद भी। एंड प्रोडक्शन स्टार्ट होने की टाइमलाइन पर ग्लोबल एमडी आकाश हेबर ने ये बताया है कि कंपनी का ये प्लान है कि 2027 तक कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए semiconductors का इंडिया में और 2026 तक डिस्प्ले ग्लास का प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए। और as we all know vedanta का ये semiconductor और डिस्प्ले फैब्रिकेशन प्लांट लोकेटेड होगा धोलेरा गुजरात में। And regarding capex plan mister Heber ने बताया है कि vedanta ने ऑलरेडी अनाउंस किया है कि इन्वेस्टमेंट होगी अराउंड ट्वेंटी बिलियन डॉलर की न्यू बिजनेस में, यानी कि semiconductor बिजनेस में और डिस्प्ले ग्लास बिजनेस में। एंड नेक्स्ट थ्री फोर की कैपेक्स रिक्वायरमेंट पर मिस्टर आकर्ष हेबर ने कहा है कि semiconductor फाउंड्री के लिए कंपनी को एट से टेन बिलियन डॉलर की रिक्वायरमेंट होगी एंड डिस्प्ले बिजनेस के लिए कंपनी को थ्री से फोर बिलियन डॉलर की रिक्वायरमेंट होगी। सो ये लेटेस्ट अपडेट आए हैं vedanta के semiconductor बिजनेस से रिलेटेड और स्टरलाइट कॉपर की सुप्रीम कोर्ट हियरिंग से रिलेटेड। अब बहुत सारे इन्वेस्टर्स का यहाँ पर ये क्वेश्चन है कि vedanta के स्टॉक में तेजी कब तक आएगी, स्टॉक क्या लेवल दिखा सकता है। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस का लेवल है टू थर्टी टू रुपीज़ पे। अगर इस लेवल से ऊपर की क्लोजिंग स्टॉक में आती है तो फिर ये स्टॉक तेजी दिखा सकता है और स्टॉक अगर गिरता है तो मेरे व्यू के हिसाब से स्टॉक के लिए सपोर्ट का लेवल टू जीरो एट रुपीज़ पे है। इस लेवल से नीचे की क्लोजिंग आती है तो फिर स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिलेगी। बट ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। एंड एनालिस्ट का व्यू भी जान लेते हैं। एनालिस्ट के व्यू के हिसाब से एंजल वन के एनालिस्ट के व्यू की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। एनालिस्ट के हिसाब से vedanta में बुलिश रिवर्सल तभी आएगा जब ये 235 का मार्क क्रॉस करेगा और अगर ये मार्क स्टॉक में क्रॉस हो जाता है तो फिर एनालिस्ट के हिसाब से 250 से 260 के टारगेट स्टॉक में आ सकते हैं। लेकिन एनालिस्ट के हिसाब से स्टॉप लॉस का लेवल इन्वेस्टर्स को टू वन जीरो रुपीज़ पे रखना चाहिए। ये एनालिस्ट का व्यू है स्टॉक के लिए। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.